बिल्लियां और लोमड़ी दोनों में जन्मजात शिकारी प्रवृत्ति होती है, फिर भी वे अलग अलग शिकार शैली प्रदर्शित करते हैं। लोमड़ी अपने शिकार को वश में करने के लिए तेज गति का इस्तेमाल करते हुए तेजी से हमला करती हैं, जबकि बिल्लियां अपने शिकार का पीछा करने के लिए अपनी चपलता और बिजली की तरह तेज रिफ्लेक्स पर निर्भर करती हैं। हालांकि ये कुशल शिकारी भी अपने विरोधियों को कम आंकने पर खुद को अभिभूत पा सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहे, क्योंकि हम बिल्लियों और लोमड़ियों के बीच रोमांचक मुठभेड़ों का पता लगाते हैं, उन गहन क्षणों को कैप्चर करते हैं जब ये शिकारी जंगल में प्रभुत्व के लिए होड़ करते हैं। नंबर 5, बिल्ली वर्सेज रैकून। पोसी एक शांत और स्नेही एबिसिनियन बिल्ली है, अक्सर अपने दिन बाढ़ वाले पिछवाड़े की सुरक्षा में बिताती है। मनोरंजन और जीविका के लिए शिकार पतंगे और अन्य छोटे जीवों में लिप्त होती है। हालांकि उसकी शांति बाधित हो गई थी जब एक रैकून ने बाड़ को बढ़ाया और उसके डोमेन में घुसपैठ की। रैकून के इरादों से बेपरवाह पोसी ने तेजी से अपने कैट कॉप में अवांछित उपस्थिति को पहचाना और तत्काल कार्यवाही की। उल्लेखनीय चपलता और दृढ़ संकल्प के साथ उसने घुसपैठिए का जमकर सामना किया, उसे कई बार वापस चला दिया जब तक कि वे यह बाड़ से पीछे नहीं हट गया। पोसी के साहस और सुरक्षात्मक प्रवृत्ति पर मालिक ने चकित रह गया। रैकून, जिन्हें किट के रूप में जाना जाता है, सीमाओं के लिए बहुत कम सम्मान दिखाते हैं और इसके स्वामित्व की परवाह किए बिना वे जो भी भोजन करते हैं उसका उपभोग करेंगे। हालांकि पोसी की मुखर रक्षा ने ये सुनिश्चित किया कि उसका क्षेत्र इस तरह के अतिक्रमणों से सुरक्षित रहे। हालांकि सतर्क रैकून भोजन तक पहुंचने के अपने प्रयासों में लगा रहा, फिर भी पोसी अपने बचाव में दृढ़ रहा। अत्याचारी को एक स्पष्ट संदेश भेज रहा था कि उसकी प्रगति बर्दाश्त नहीं की जाएगी। नंबर 4, बिल्ली वर्सेज लोमड़ी। इस क्लिप में लोमड़ी के आकार की बिल्ली खुद को रक्षात्मक मुद्रा में पाती है, क्योंकि लोमड़ी, जो कि प्राकृतिक शिकारी है, आगे बढ़ती है। भागने के प्रयासों के बावजूद बिल्ली की फुर्तीली हरकतें उसे लोमड़ी से आगे निकलने में मदद करती हैं, जिससे शिकारी धूल में मिल जाता है। अपनी त्वरित सजगता और मायावी स्वभाव के साथ बिल्ली ऊपरी हाथ हासिल कर लेती है, जिससे पीछा करने वाली लोमड़ी के लिए उसे पकड़ना लगभग असंभव हो जाता है। इस क्लिप में जब लोमड़ी बिल्ली के आसपास पहुंचती है तो बिल्ली अपना प्रभुत्व स्थापित करती है, जिससे ये स्पष्ट हो जाता है कि लोमड़ी का स्वागत नहीं है। एक साथी के समर्थन से बिल्लियां घुसपैठ करने वाली लोमड़ी के खिलाफ एकजुट हो जाती हैं, जो टकराव से बचने के लिए बुद्धिमानी से पीछे हट जाती है। इस क्लिप में लोमड़ी की फुफकार और उत्तेजना से विचलित हुए बिना बिल्ली साहसपूर्वक अपने क्षेत्र की रक्षा करती है, यहाँ तक कि जब लोमड़ी घर के बहुत करीब पहुंच जाती है तो वह उस पर झपट पड़ती है। लोमड़ी की शिकारी क्षमताओं के बावजूद बिल्ली दृढ़ और निडर बनी रहती है। यदि आवश्यक हो तो हमला करने के लिए तैयार रहती है। इस क्लिप में लोमड़ी बिल्ली को मात देने के लिए कई तरह की रणनीति अपनाती है, लेकिन बिल्ली की कुशल रक्षा के सामने उसके प्रयास बेकार हो जाते हैं। बिल्ली की ताकत को पहचानते हुए लोमड़ी सावधानी से आगे बढ़ती है, यह समझते हुए कि सफल हमला आसानी से नहीं होगा। अंत में बिल्ली बिना किसी चोट के बाहर निकलती है। कुशलता और संयम के साथ लोमड़ी के हमलों को सफलतापूर्वक रोकती है। नंबर 3, बिल्ली वर्सेज बंदर। इस क्लिप में एक gibbon बंदर एक बिल्ली के साथ चंचल हरकतें शुरू करता है, लेकिन बिल्ली इसमें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाती है। बिना किसी डर के बंदर अपनी चंचल हरकतों में लगा रहता है। ऐसा लगता है कि वो बिल्ली को भड़काने के लिए उत्सुक है। हालांकि बिल्ली के व्यवहार में आक्रामकता झलकती है, जो जरूरत पड़ने पर खुद का बचाव करने के लिए तैयार होने का संकेत देती है। बिल्ली की दृढ़ता को भांपते हुए बंदर पीछे हट जाता है और पास की दीवार के ऊपर से सुरक्षित दूरी से देखने का विकल्प चुनता है। इस क्लिप में बिल्ली और बंदर एक दूसरे की मंशा का आकलन करते हुए एक दूसरे की ओर देखते हैं। संघर्ष की संभावना के बावजूद बिल्ली का डराने वाला रुख बंदर को और भड़काने से रोकने के लिए पर्याप्त है। इस क्लिप में बंदर पिंजरे की खिड़की के माध्यम से बिल्लियों के साथ बातचीत करने का प्रयास करता है, लेकिन बिल्लियां अपनी दूरी बनाए रखती हैं और अपनी अस्वीकृति को फुफकार के साथ व्यक्त करती हैं। बिल्लियों की दृढ़ता को पहचानते हुए बंदर बुद्धिमानी से आगे बढ़ने से बचता है, उनकी सीमा को स्वीकार करता है। नंबर 2, बिल्ली फाइट बिल्ली। Cat Mania में आपका स्वागत है, जहां बिल्लियों की हरकतें किसी जंगलीपन से कम नहीं हैं। आज के मुकाबले में दो शीर्ष स्तरीय बिल्लियां आपस में भिड़ती हैं, यहां तक कि referee भी साइडलाइन से इस कार्यवाही में शामिल होता है। दोस्तों, अब समय आ गया है कि आप अपना दांव लगाएं, क्योंकि ये बिल्लियां खेल खेल में लड़ाई करती हुई नजर आती हैं। हालांकि इसमें थोड़ा बहुत प्रभुत्व भी होता है। वास्तव में एक विचित्र मोड़ में एक पक्षी referee की भूमिका निभाता है, जो इस अराजक तमाशे की देखरेख करता है। एक दूसरे पर हमला करने की बजाय शायद इन उग्र बिल्लियों को अपना ध्यान पंख वाले मध्यस्थ की ओर मोड़ना चाहिए। इनमें से कई मुकाबले छतों पर होते हैं, अनौपचारिक युद्ध के मैदान जहां बिल्लियां स्कोर तय करने के लिए इकट्ठा होती हैं। गिरने, लुढ़कने, काटने और खरोंचने के बीच एक तीसरी बिल्ली लड़ाई में प्रवेश करती है, जो हस्तक्षेप करने की बजाय देखने का विकल्प चुनती है। तनाव बढ़ता जाता है क्योंकि हवा में गुराहट और फुफकारें भर जाती हैं, जो एक नाटकीय चरमोत्कर्ष पर पहुंचती है।
जब दोनों लड़ाके किनारे से गिर जाते हैं, जिससे झड़प अचानक समाप्त हो जाती है। एक ही हल्के फुल्के पल में एक जिज्ञासु बिल्ली का बच्चा अपनी पहली ballet class में जाता है, लेकिन उसे अपने साथियों से प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है। एक बिल्ली नए आने वाले को एक सबक सिखाने का बीड़ा उठाती है, जिसमें बिल्ली के सामाजिक गतिशीलता की जटिलताओं पर प्रकाश डाला जाता है। नंबर 1, बिल्ली फाइट कौवे। इस क्लिप में कौवे, जो अपने लगातार और कभी-कभी परेशान करने वाले व्यवहार के लिए जाने जाते हैं, इस वीडियो में अपनी हिम्मत का प्रदर्शन करते हैं। जब एक कौवा आराम के पल में एक बिल्ली को परेशान करने का फैसला करता है। हालांकि कौवा सावधानी से चलता है, ये जानते हुए कि बिल्ली का धैर्य खत्म हो सकता है, जिससे संभावित प्रतिशोध हो सकता है। इस क्लिप में दो बिल्लियां सड़क के बीच में दो कौवों के रास्ते को पार करती हैं, जिससे बिल्लियों के बीच टकराव होता है। पक्षी उत्साह में आनंद लेते दिखते हैं, यहाँ तक कि हाथापाई में हस्तक्षेप करने का प्रयास भी करते हैं। जैसे जैसे लड़ाई बढ़ती है और बिल्लियां पीछा करती हैं, कौवे उत्सुकता से उनका पीछा करते हैं। ऐसा लगता है कि वे तमाशा का आनंद ले रहे हैं। इस क्लिप में एक कौवा एक साहसी कदम उठाता है, एक बिल्ली से भोजन छीनने का प्रयास करता है। हालांकि बिल्ली जल्दी से अपना प्रभुत्व स्थापित करती है, जिससे कौवा डर जाता है। चेतावनी के बावजूद जिद्दी पक्षी बिल्ली के धैर्य की परीक्षा लेना जारी रखता है। इस क्लिप में दुर्भाग्य से एक कौवा सीमाओं को बहुत आगे ले जाता है और अपने दुस्साहस की अंतिम कीमत चुकाता है। कौवे के लगातार उत्पीड़न से क्रोधित होकर बिल्ली ने भी जवाबी हमला किया, जिसके परिणाम स्वरूप कौवा मर गया। बिल्ली ने बिना समय गंवाए अपना इनाम लेकर जंगल में चली गई। दोस्तों, हमें विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि हमको मोटिवेट मिले। अगले वीडियो में ऐसे अच्छे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगे दोस्तों। तब तक के लिए आप अच्छा से और सही सलामत से रहे। Thank you.